आगे बढ़ते हैं लोकस्वत चुनाव 2024 भले इक खत्म हो चुका है लेकिन 2024 का दंगल अभी जारी है अब जबकि महावारत हर्याना में हैं आप देख रहे हैं प्रधान मंत्री ने हर्याना के पलवल में अपनी चौती और आखरी रैली की और कॉंग्रेस पर जूट की राजनीती करने का आरूप लगाते हुए बीजेपी की हैट्रिक का दावा किया उदर राहुल गांदी तुफानी अफ्तार्प में नसर आ रहे हैं तीन दुनों के संकल प्यात्रा के जरिये राहुल भाजपा पर हमला वर हैं कॉंग्रेस की गुठपासी को भी राहुल गांदी ने आज बड़े दिल्चस्प अन्दास में पेश करने की कोशिश की यानि के एक बेहर दिल्चस्प पावर पैक्ट चुनाव के लिए हर्याना तयार है ऐसे में देखिए फाइनल फाइट मोधी वर्सिस राहुल यहां पे कॉंग्रेस का तुफान आ रहा है परोसा दिल से बाजपाप फिर से बीजेपी को हराईए और यहां पे 36 बराद्री की सरकार प्रगत्री की विकास की सरकार लाइए बाप वो बेटे की राजनीती को जमकाने का अब दलीत मोहरा नहीं बनेंगे हर्याना का चनावी जंग अब ने आखरी दोर में बहुँच चुका दोनों ही दलों के नेता आकरामक दोर पर चनावी अभियान में जटे सीधा मुखाबला बीजे पी बनाम कांग्रेस के बीच माना जा रहा ऐसा में अब हर्याना के जम्मदारी पियम मुदी और राहुल गांधी ने सम्हाल रखी हर्याना का चनाव अब दोनों ही नेताओं के लिए साखका सवाल बनिया आज गांव गांव में चारों तरफ भाजपा की लहर है हर जगह एक ही आवाज गुंज रही है बरोसा दिल से बाजपा फिर से एक तरफ कॉंग्रेस है दूसरी तरफ बीजेपी है कन्फूशन में मताईए कॉंग्रेस पार्टी का सबर्तन कीजिए बीजेपी को हराईए और यहाँ पे 36 बरादरी की सरकार प्रगती की विकास की सरकार लाईए हर्याना के सत्था पर काविस होने को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच शहमात का खेल जारी है यह विधानसभा चुनाव देश की दशा और दिशात्य करेगा तो हर्याना के सियासी परिवारों का भवश्य भी देखरेगा बीजेपी सत्था के हैट्रुक लगाने की कवायत में तो कॉंग्रेस अपने 10 साल से छेल रहे सियासी वनवास को खत्म करने के लिए बेताब इसलिए दोनों ही दल इस बार विधानसभा चुनाव में बहुत समहल कर चल रहे और फोक फोक कर अपने कदम बढ़ा रहे ताकि हर्याना की सत्था पर काबिज हुआ जा सकते हर्याना विधानसभा चुनाव इतना एहम हो गया है कि अब हर्याना में राहुल गांधी और पीम नरिंद्र मोदी एक ही दिन चुनावी मैदान में एक तरफ राहुल गांधी हर्याना विजय संकल पयात्रा के माध्यम से चनिता के भी चलसंपर्क कर रहे तो वहीं दूसरी तरफ पियम मूदी हर्याना के पलवल में चुनावी सभा में कॉंग्रेस पर हमला वा रहे हैं एक तरफ बीजेपी के किले में सेंदमारी करने के लिए राहूल गांधी हर्याना में यात्रा कर रहे हैं विजे संकल पे यात्रा के मात्यम से बीजेपी के गढ़ में उन्हें ललकार रहे हैं। यात्रा के दूसरे दिन सोनी पक में जरितों को समुधित करते हुए राहूल गांधी ने बीजेपी को आरे हाथो लिया। उन्हें सम्विधान और आरक्षण फिरोधी करार दिया। तो वहीं पलवल में पिये मूदी ने उल्टा कॉंग्रेस को ही आरक्षण फिरोधी करार दे किया। आक्रमन करती है वो इसको खतम करते हैं हम इसकी रक्षा करते हैं। सम्विधान से बिले आरक्षण का हग कोई नहीं छिन सकता। पिये मूदी ने अपनी रेलियों के जरिया हर्याना के सभी सीटों को साथने का दाफ चला। नरेंद्र मूदी हर्याना के जिन जिन इलाकों में जिन सभाय करके बीजेपी के पक्षण में बहौल बनाने की कवायत करते नजर आई हैं। अब उन्हीं इलाकों में राहूल गांधी रेली कर रही, साथी बीजेपी पर करारा बार कर रही है। अगनिवीर योजना को लेकर भी बीजेपी सरकार के साथी पीम मूदी को आरे हां थो लिया। अगनिवीर योजना को बीजेपी की फर्जी नीती करार दिया। आपके लोग सेना में जाते थे देश भक्ती की आग उनके दिल में होती थी वो जाते थे वो रास्ता भी अगनिवीर योजना के माधियम से बंद कर दिया है अगनिवीर हिंदुस्तान के जवान से उसकी पैंशन उसकी कैंटीन और उसका शहीद का दर्जा चोरी करने का तरीका है राहुल की रेली को अपार जन समर्थन मिलता दिखाई दे रहा है जहां जहां से राहूल का कारवा गुजर रहा है वहां भारी भीर देखने को मिल रही 2024 के लुक सभाचुना में मिली सफलता के बाद कॉंग्रेस के होसले बुलंदे हैसे में राहूल गांदी ने अपने संबूधन में कॉंग्रेस के कार्य करताओं के बबर शेर कहकर उनका होसला और हाई कर दिया यहां पे कॉंग्रेस का तुफ़ान आ रहा है और हमारे जो कॉंग्रेस के कार्य करता है टाइगर जो हर्याना में मतलब घूम रहे है बबर शेर, जंगल में जाओ, तो आपको एक शेर दिखेगा, एक शेर दिखेगा, अकेले रहते हैं शेर, मगर कॉंग्रेस पार्टी ऐसी पार्टी है, जहां सारे के सारे शेर एक साथ खड़े हो जाते हैं। हर्याना में कॉंग्रेस के भीतर जो कला मची है, हर्याना के लोग इसे भी देख रहे हैं, दलीत समाज ने भी ठान लिया है, बापू बेटे की राजनीती को चमकाने का, अब दलीत महरा नहीं बनेंगे। कभी-कभी हमारे शेर थोड़ा-थोड़ा लड़ जाते हैं एक दूसरे से। फिर मेरा काम शेरों को एक साथ कड़े करने का है। तो यह शेरों की पार्टी है, यह किसी से नहीं डरती है, और हमारे जो कार्य करता है, शेर हैं टाइगर है। द्रसल कॉंग्रेस सीम फेस को लेकर काफी समय से दो गुटों में बटी हुई नजर आ रही थी। कई माखों पर सिर्सा से संसत कुमारी शेलजा और पूरवसियम भोपिंद्र हुड़ा भी एक दूसरे से दूर दूर नजर आते रहें। हालकि राहुल गांधी इन दोनों ही नेताओं को एक मंच परला कर संदेश देने की कोशिश की कि कॉंग्रेस में सबकुछ औलिस बेल है। उधर राहुल बीजेपी पर हमलावर हैं तो वहीं पीम मोदी भी पिछड़ा और दलित कार्ट खेल रहें। ताकि हर्याना के सपोर्ट बैंक को साधा जा सके। ये लोग दिन रात मुझे गालिया देते हैं, अब हमारे मुक्मंत्रीजी साहिनी जी को भी गालिया देते हैं, हमारा और कोई गुना नहीं है। हमारा गुना यही है कि हम OBC यती पिछड़े मा Wha की कोट से पैदा हुए हैं। इसलिए इसलिएए गालिया दे रहें। लोग सभा चुनाओं में इंडिया गठवंदन के प्रदशन ने राहूल गांधी का कद उच्वा कर दिया है साथी उनकी राजजनीती छवी को जबरदस्त फायदा मिला है ऐसे में राजजनीती के दाओं पेच को राहूल भी अब गहराई से समझते हैं यही वज़े हैं कि अब वो खुलकर बीजेपी को उसी के स्टाइल में जवाब दे रहें उतना ही पैसा हम किसानों का, मजदूरों का, गरीबों का कर्जमाब करें आखर हर्याना का चुनाव बीजेपी कांगरेस के लिए इतना एहन क्यों क्यों पीम मोदी और राहूल गांधी ने अपनी पूरी ताखन चौप रकी इसे चाननों और समझना भी जरूरी हो जाता है दरसल हर्याना एक क्रिश्वी प्रधान पुदेश है हर्याना के बड़ी आबादी खेती किसानी करती है ऐसे में चाहे बीजेपी हो या फिर कांगरेस दोनों ही दलों में किसानों को लभाने के होड़ बची क्योंकि वो जानते हैं कि अगर किसान को साथ लिया तो फिर हर्याना के सत्ता पर काबिस होने से कोई नहीं रोक सकता यही वज़े है कि पियम मुदी और राहुल गांधी दोनों अपने अपने दलों को किसान हिताशी करार देने में विजुड है जितना पैसा इन्हों ने अधानी अंबानी को दिया है उतना पैसा हो हिंदूस्तान की किसान मज़ूर गरीब दले तोंके जेमें डामेगा एमस्पी देवाकर परसा माँ करकर किसान को गैरेंटी एमस्पी हर्याना में आज कॉंग्रेस यहां एमस्पी को लेकर बड़ी बड़ी बाते कर रही है लेकिन कॉंग्रेस की सरकार यहां सिर्फ तीन चार फसलों पर एमस्पी देती थी वो दिन जरा याद करिये जबकि भाजपा सरकार 24 फसलों की खरीद एमस्पी पर कर रही है उधर राहुल ने बीजेपी और आरसेस पर भी हमला बोला उन्होंने कटाक्श करते हुए कहा कि कॉंग्रेस वालों के चेहरों पर मुस्कान रहती हैं तो वहीं बीजेपी आरसेस वालों के चेहरों पर गुस्सा नजार आता है बदलते वक्त के साथ राहुल गांधी ने अपने प्रचार का तरीका भी बदला है जिससे बीजेपी को लगा था टेंट पहुँच रहा राहुल गांधी ये समच चुकी है कि अगर बीजेपी को मात देनी है तो फिर उसे उसी के गर में चैलेंज देना होगा साथ अगर जंग जीतनी है तो फिर उसके सेना पती पर ही वार की तरखीब भी राहुल समच चुके है यही वज़ा है कि अपनी यात्रा का आगाज राहुल ने अंबाला के नारायन गर सकी क्योंकि अंबाला की नारायन गर विधन सभग शित्र पूर्व में मौझूदा सीम नायप सैनी का चुनाव कशित्र भी रह चुका है साथ ही इस यात्रा के दौरान राहुल लाडवा से भी गुजरे जहां से सीम नायप सिंग इस बार प्रत्याशी है यही नहीं पहले दिन की यात्रा का अंद उसको रुक्षेत्र से हो रहा है जहां से कभी नायप सिंग सैनी सांसत रहे थी यानि सीधा सीम के पूरे बेल्ट को राहुल गांधी ने टार्गिट गिया पार्टी को मीद है कि राहुल गांधी की पद्यात्रा आखरी ओवर में धुआधार बल्लेबासी जैसी साबित हो इसके बूते पर पार्टी साथ सीटों के नजदीक पहुंच सकती अच्छा होता वह अपनी हर्याने में उपलब दी गिनाते है कितने उन्हें मेडिकर कॉल्ज बना लिए, कितनी मेट्रो बढ़ा दी, कितनी रेल्वे लाइन बचा दी गिनाते तो अच्छे होते हैं कितने इन मतलब नौकरियां की बात करते हैं इतनी भारी लूट, यह जो कॉल्ज रोजगार निंगम है, ना वहाँ रिजबेशन, ना मेरिट और पर्चून की तरह नौकरियां भी की हैं, यह बता जते हैं, कहां गया पैसाज की हैं हालकि बीजेपी के साथ छोटे और ख्षेतरी दलो पर भी हमलावा हैं, उनका आरोप है कि छोटी छोटी पार्टियां बीजेपी की बी टीम यह जो छोटी छोटी पार्टियां गूम रही हैं, यह बीजेपी की बी टीम, सी टीम, डी टीम, ए टीम